Hello and a very good morning to all of you. Sports Yaari पर आपके साथ जुड़ रहे हैं और जैसे कि आप देख चुके होंगे कि भाई IPL का झूठ एक्सपोज्ड, तो कौन सा झूठ एक्सपोज करने वाले हैं हम ये आपको बताएंगे इस वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं सबसे पहले तो लाइक कर लें वीडियो को, सब्सक्राइब भी करें, वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आए तो शेयर भी जरूर करें। ashes खत्म हो चुकी है और ashes के दौरान सबसे ज्यादा चर्चा दो चीजों की रही, एक इंग्लैंड का लचर प्रदर्शन, दूसरा था बार बार IPL को टारगेट किया जाना कि भाई इंग्लैंड की जो खराब परफॉर्मेंस रही है उसकी वजह IPL है एक बहुत बड़ी। तो इस वीडियो में हम कुछ खिलाड़ी, कुछ नहीं इनफैक्ट 21 खिलाड़ी आपके सामने रखेंगे, 24 जोड़ियां भी आपको बताएंगे और ये बताएंगे कि भाई किस तरीके से सारी जो एक तरीके के आरोप हैं वो बेबुनियाद हैं और क्यों इंग्लैंड को जरूरत है कि अपने डोमेस्टिक स्ट्रक्चर पर भी ध्यान दें और खिलाड़ियों को बेहतर बनाएं रादर देन कि IPL पर ब्लेम डालें। और IPL में ब्लेम डालने वाले उनके कॉमन, जिसे कहते हैं कि आम पब्लिक फैंस से लेकर जो फॉर्मर कैप्टन हैं वो भी हैं, उन्हीं में से एक डेविड गार, उन्होंने क्या कहा था पहले आपको वो ट्वीट दिखाते हैं और उसके बाद उन्होंने उस पर ऐड भी किया, थोड़ी सी सफाई दी बट फिर भी वो सफाई जस्टिफाइड नहीं थी। सबसे पहले ये क्रिकेट ऑन बीटी स्पोर्ट, यहां पर ashes की कवरेज जहां पर चल रही है, तो उन्होंने कहा था कि भाई जो रूट के साथ दिक्कत ये हो जाती है कि लोग अवेलेबल ही नहीं होते। क्यों? क्योंकि IPL में वो सब बिजी रहते हैं खेलते हुए। क्या वो इंग्लिश क्रिकेट के लिए अच्छा है? ये उन्होंने सवाल पूछा था। हालांकि जब इस पर बहुत सारे सवाल उठाए तो उसके बाद इन्होंने इस पर एक सफाई जरूर दी थी, क्योंकि लोगों ने बड़ा पूछा कि भाई इसकी एक तरीके से आपके पास किस बुनियाद पर आप ये कह रहे हो कि सिर्फ IPL ही एक वजह है, जो हम आपको आगे इस वीडियो में समझाएंगे। पहले डेविड गार ने उसके बाद क्या किया ये देख लेते हैं। उन्होंने लिखा, it appears one has to explain things to the hard of hearing. I, I am not against the IPL, it's a phenomenon, but I am against England contracted players being unavailable to play for England because of it. तो इसमें उन्होंने सफाई देते हुए कहा कि भाई मैं IPL के खिलाफ नहीं हूं, बट IPL में जो इंग्लिश प्लेयर्स खेल रहे होते हैं और उसकी वजह से अवेलेबल नहीं हो पाते, जो भी कहीं टेस्ट क्रिकेट ashes में तो खैर सवाल नहीं था, लेकिन तैयारियों के लिहाज से शायद वो कह रहे होंगे। अब आपको अगली तस्वीर दिखाते हैं कि जो पिछला सीजन हुआ उसमें कौन-कौन से खिलाड़ी IPL खेल रहे थे। तो तस्वीर आपके सामने हम दिखाते हैं और ये देखिए आप, मोइन अली सीएसके से वो रिटायरमेंट ले, मतलब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद उन्होंने रिटायरमेंट लिया, बट उनकी शायद कहीं ना कहीं साफ थी कि टेस्ट क्रिकेट उन्हें आगे नहीं खेलना। सैम करन इंजर्ड हो गए थे, चलिए, और सैम करन चलो फिर भी थे। जॉस बटलर और जॉफ्रा आर्चर और बेन स्टोक्स, ये तीनों राजस्थान रॉयल्स थे, जिसमें से जॉस बटलर ने बाद में, जो कि सेकंड हाफ हुआ IPL, उधर से उन्होंने ऑप्ट आउट किया। जिनके आगे स्टार दिख रहा होगा आपको, उन खिलाड़ियों ने पुल आउट कर लिया। आई वाले इंजर्ड हो गए थे, आर्चर इंजर्ड थे, बेन स्टोक्स भी IPL में इंजर्ड हो गए थे। लिविंगस्टन का नाम है, वो राजस्थान रॉयल्स से खेलते रहे, लेकिन टेस्ट क्रिकेट में अभी वो कंसिडर नहीं किए जाते उस तरीके से, बल्कि लोग कह कहकर थक गए, वो भी on the basis of his T twenty exploits कि आप इनको देख सकते हैं टेस्ट क्रिकेट में, बट इंग्लैंड उन पर नहीं देख रहा। जॉनी बेयरस्टो ने भी ऑप्ट आउट कर लिया था। फिर जेसन रॉय हैं, अगेन टेस्ट में उनको नहीं देखा था। टॉम करन, सैम बिलिंग्स, चलिए इस बारी इसलिए वापसी हो गई क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में वो थे। क्रिस वोक्स ने ऑप्ट आउट किया था। क्रिस जॉर्डन अगेन टेस्ट में नहीं देखते। आदिल रशीद का कॉन्ट्रैक्ट ही सिर्फ व्हाइट बॉल ओनली है।
डाविड मलान इसी सीजन जुड़े थे, उसमें भी ऑप्ट आउट कर लिया था। ऑइन मॉर्गन आपके लिमिटेड ओवर्स फॉर्मेट के कैप्टन, और जॉर्ज गार्टन जो कि आखिरी नाम था, जॉर्ज गार्टन भी कहीं से टेस्ट क्रिकेट में फीचर करते हुए अभी आपको नजर नहीं आ रहे थे। तो इन खिलाड़ियों में से तो ऐसा नहीं था कि बहुत बड़ा मुद्दा था अवेलेबिलिटी को लेकर, काफी ने ऑप्ट आउट भी कर लिया था। चलिए Ashes, T twenty world cup, इस सबको ध्यान में रखकर जो किया था ऑप्ट आउट, कुछ इंजर्ड भी थे। अब जो एक लिस्ट और मैं आपके सामने रखूंगा, आप उसमें से बताइए किन किन खिलाड़ियों ने IPL खेला है कभी। तो तस्वीर आपके सामने रखते हैं, ये सब वो नाम है जिन्होंने एंड्रू स्ट्रॉस के रिटायरमेंट के बाद इंग्लैंड की तरफ से ओपन कर रखा है। एलिस्टर कुक एक इसमें नाम है जो कॉमन रहे काफी समय तक और दूसरे उनके पार्टनर्स चेंज होते रहे। निक कॉम्पटन IPL नहीं खेले, जो रूट IPL नहीं खेले, माइकल कार्बरी ये नहीं खेले, सैम रॉबसन ये नहीं खेले, जोनाथन ट्रॉट ये भी नहीं खेले, एडम लाइथ भी नहीं खेले, मोइन अली चलिए खेले, जॉस बटलर एक नाम है जिनकी टेस्ट टीम में वापसी ही सिर्फ इस वजह से हुई थी क्योंकि IPL का एक सीजन उनका जबरदस्त रहा था। एलेक्स हेल्स अब वो है ही नहीं कंसिडरेशन में, आप सोचिए टी ट्वेंटी में अच्छा करने के बावजूद वहां पर नहीं है। बेन डकेट कभी IPL नहीं खेले, हसीब हमीद नहीं खेले, Keaton Jennings, Mark Stoneman, Rory Burns, Jack Leach, Joe Denly, Jason Roy, Jason Roy फिर भी चलो IPL खेलें बट अब कंसिडरेशन में नहीं रहते, डॉम सिबली, जैक क्रॉली और एक नाम नीचे है बेन स्टोक्स। तो ये सारे खिलाड़ी भी आपने देख लिए। अब इनमें से कोई भी एज एन ओपनर अपने आप को स्टैब्लिश नहीं कर पाया, इतने अलग अलग नाम। चलिए इसमें कुछ वन ऑफ टाइप थे, जैसे बेन स्टोक्स ने एक बार ही किया, जैक लीच नाइट वॉचमैन की तरह उन्होंने इस्तेमाल किए, जॉस बटलर को भी सिचुएशन वाइज इस्तेमाल किया था। लेकिन जो प्रोमिनेंटली नाम है, जो बतौर ओपनर फर्स्ट क्लास से अच्छा कर कर आए थे, भाई इनमें से तो किसी ने IPL नहीं खेला। इसी ashes में तीन different different opening pair England की तरफ से आजमाए गए, जिसमें से आखिरी पारी में 50 प्लस स्टैंड आया, वरना उससे पहले के नंबर्स जो थे ऑस्ट्रेलिया का नंबर 10 की पार्टनरशिप इंग्लैंड के सलामी बल्लेबाजों से ज्यादा थी। इस ashes में जो उनके हम ओपनिंग पार्टनरशिप्स की बात कर रहे हैं, वहां पर आपने तमाम अलग अलग नाम देख लिए। उसमें आपने रॉरी बर्न्स, हसीब हमीद देखे, फिर रॉरी बर्न्स के साथ आपने बाद में जब खत्म होते होते जैक क्रॉली भी देखे। तो अलग अलग आपने ओपनिंग पेयर्स देखे, लेकिन कोई भी कामयाब नहीं हो पा रहा। तो इन ओपनर्स के फेलियर के पीछे तो IPL एक वजह नहीं है। डोमेस्टिक में शायद जिस तरीके से क्रिकेट खेली जा रही है और जो टेक्निक को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं लगातार, नासिर हुसैन ने भी काफी टाइम सवाल उठाए कि भाई टेक्निक ही आपकी नहीं है कि जिससे आप सर्वाइव कर जाओगे। तो ये कुछ मुद्दे हैं, कुछ पॉइंट्स हैं जो बताते हैं कि भाई कि IPL को तो सिर्फ बेवजह टारगेट कर दिया जा रहा है और उनका और IPL का कहीं से लेना देना नहीं है जो फेलियर इंग्लिश क्रिकेट में हो रहे हैं। तो इस वीडियो पर अपनी राय आप कमेंट सेक्शन में जरूर दें, आपको क्या लगता है। फिर भी अगर आपकी कोई अलग राय है इस मुद्दे पर तो कमेंट सेक्शन में जरूर दर्ज कराएं और अपना फीडबैक भी हमें दें। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और इसी तरीके से दिन भर खबरों के साथ आपके साथ हम जुड़े रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।